जय हिंद दोस्तों, Study Ican में आप सभी का स्वागत है। दोस्तों एक बहुत ही बड़ा अपडेट है आप लोगों के लिए madhya Pradesh Van vibhag bharti को लेकर। जी हाँ दोस्तों, फॉरेस्ट डिपार्टमेंट में रिक्वायरमेंट जो निकली हुई है और इसको अप्लाई करने की लास्ट डेट है 30 नवंबर। तो बहुत ही कम समय आपके पास बचा हुआ है क्योंकि आज 25 तारीख है, 5 दिन और बचे हुए हैं। इसमें आपको 5वीं, 10वीं और 12वीं डिप्लोमा ये आपकी क्वालिफिकेशन रहेंगी। कौन-कौन सी पोस्ट है, कौन-कौन इसमें अप्लाई कर सकता है, ये सारी जानकारी मैं बताऊंगा इसकी ऑफिशियल वेबसाइट में चलकर। देखिए 23 नवंबर से ये फॉर्म आपका जो यहाँ पर 23 नवंबर से भर्ती स्टार्ट हो चुकी है। आगे हम चलते हैं सबसे पहले इसकी ऑफिशियल वेबसाइट में। तो दोस्तों देखिए यहाँ पे जनसंपर्क विभाग मध्य प्रदेश जिला जनसंपर्क कार्यालय सिंगरौली। तो ये जो वैकेंसी निकली हुई है सिंगरौली में निकली हुई है और यहाँ पर आप देख सकते हैं इसकी ऑफिशियल वेबसाइट ओपन कर ली है मैंने। अगर आप खुद से चेक करना चाहते हो मैं डिस्क्रिप्शन में इसकी लिंक दे दूंगा, तो आप खुद से भी जाके चेक कर सकते हैं। देखिए यहाँ पर जैसे आप ड्रैग करेंगे तो नीचे आपको दिखेगा वन स्टाफ सेंटर। यहाँ पर देखिए वन स्टाफ सेंटर केंद्र हेतु आउटसोर्स, यहाँ पर इसको अपन क्लिक करेंगे। जैसे ही अपन इसको क्लिक करेंगे तो ये पूरी इन्फॉर्मेशन आपके सामने ओपन हो जाएगी। यहाँ पर आप देखिए, आप खुद से भी जाके चेक करेंगे, ठीक है। तो देखिए यहाँ पर लिखा हुआ जिला कार्यालय अधिकारी महिला बाल विकास राजेश कुमार गुप्ता ने बताया कि कार्यालय में वन स्टाफ सेंटर, ठीक है, जिसको सखी केंद्र के नाम से जाना जाता है, जिला सिंगरौली हेतु आउटसोर्सिंग के आधार पर चयनित संस्था के माध्यम से निम्न अनुसार पदों पर मानव संसाधनों की पूर्ति के लिए यहाँ पर ये भर्ती की जा रही है, जिसके तहत कैश वर्कर, देखिए यहाँ पर कैश वर्कर जो कि महिला के लिए 3 पद हैं, ध्यान रखना कैश वर्कर महिला के लिए 3 पद हैं और इनकी उम्र रहेगी 45 वर्ष तक, मैक्सिमम एज लिमिट रहेगी 45 ईयर्स, जिसमें 2 पदों के लिए योग्यता एमएसडब्ल्यू तथा 1 पद के लिए योग्यता एलएलबी निर्धारित की गई है। मतलब कि यहाँ पर एलएलबी भी होना चाहिए, एमएसडब्ल्यू और एलएलबी, तो ये 3 पद हैं यहाँ पर, ठीक है। तथा परामर्शकर्ता महिला के लिए उम्र 50 वर्ष होना चाहिए, मतलब एडवाइज़र की पोस्ट है यहाँ पर और इनकी उम्र होगी 50 वर्ष महिला के लिए, जिसकी योग्यता रहेगी फिजियोलॉजी एवं आईटी वर्कर, ठीक है, फिजियोलॉजी रहेगी एवं आईटी वर्कर महिला, देखिए महिला के आईटी वर्कर के लिए निकली हुई है, जिसकी उम्र होनी चाहिए 35 वर्ष। यहाँ पर समझना कि ये परामर्शकर्ता की जो एज रहेगी वो 50 वर्ष रहेगी और क्वालिफिकेशन है फिजियोलॉजी, ये बात अलग है। और दूसरी एक पोस्ट है आपके सामने आईटी वर्कर, तो आईटी वर्कर की उम्र पच्चीस वर्ष पच्चीस सॉरी पैंतीस वर्ष रहेगी और डीसीए मतलब कंप्यूटर में डिप्लोमा होना चाहिए या फिर पीजीडीसीए होना चाहिए या डीसीए वगैरह, है ना। तो आप देख सकते हैं यहाँ पर कि जिन भी स्टूडेंट ने पीजीडीसीए, डीसीए वगैरह किया हुआ है उनके लिए भी यहाँ पर काफ़ी अच्छा मौका है, महिलाओं के लिए और पुरुषों दोनों के लिए, ठीक है। आईटी वर्कर और बहुउद्देशीय सहायक मतलब मल्टीटास्किंग असिस्टेंट्स की पोस्ट है यहाँ पर महिला और पुरुष दोनों के लिए, जिसकी एज रहेगी आपकी पैंतीस वर्ष और क्वालिफिकेशन पाँचवीं पास चलेगा। और सुरक्षाकर्मी मतलब कि यहाँ पर गार्ड्स की जो वैकेंसी है वो पैंतीस वर्ष तक एज लिमिट रहेगी और यहाँ पर भी पाँचवीं पास चलेगा। तो इस तरह से आपको क्वालिफिकेशन और सारी चीज़ें क्लियर हो जाती हैं। अगर आप खुद से भी पढ़ना चाहते हैं, डिस्क्रिप्शन में लिंक है, वहाँ से पढ़ सकते हैं। उन्होंने बताया कि अभ्यर्थियों के पास अनुभव हो वह आवश्यक रूप से आना अनुभव प्रमाण पत्र संलग्न करें। जिनके पास यहाँ पर अनुभव प्रमाण पत्र है मतलब कि एक्सपीरियंस सर्टिफिकेट है, वो अपना एक्सपीरियंस सर्टिफिकेट लेकर जाएं। अनुभव संबंधित क्षेत्र होना आवश्यक है। जिस क्षेत्र के लिए आप अप्लाई कर रहे हैं, अगर आप देखिए यहाँ पर सुरक्षा कर्मी का अप्लाई कर रहे हैं तो आपके पास उसका एक्सपीरियंस होना चाहिए। आईटी वर्कर के लिए है तो भी एक्सपीरियंस होना चाहिए। इन पदों पर मानव संसाधन की पूर्ति हेतु आवेदन तेईस नवंबर से, देखिए जैसा कि आपको थंबनेल में दिखा होगा तेईस नवंबर से स्टार्ट हो गया है और ये तीस नवंबर इसकी लास्ट डेट है तक कार्यालय समय में जिला कार्यालय अधिकारी महिला बाल विकास जिला सिंगरौली के कार्यालय से संबंधित संस्था द्वारा लिया जाएगा। तो यहाँ पर आपको वहाँ से ही फॉर्म लेना है, सिंगरौली से, जिला कार्यालय से, यहाँ पर तेईस तारीख से लेकर तीस तारीख के बीच में, ठीक है। और भी आप इसकी यहाँ पर इंफॉर्मेशन देखना चाहते हैं तो डाउनलोड कर सकते हैं नीचे से आप यहाँ पर इसकी नोटिफिकेशन देखिए, है ना। तो ये और भी डिटेल अगर आप चाहते हैं तो यहाँ से इसको आप डाउनलोड करके और भी ओपन करके आप देख सकते हैं। देखिए यहाँ पर मैं इसको ओपन कर देता हूँ। यहाँ पर देखिए फॉर्मेट में ओपन नहीं हो रहा है, जो यहाँ पर सारी चीज़ें लिखी हैं वही आपको यहाँ पर इसकी पीडीएफ में मिलेगी। तो ये इन्फॉर्मेशन बहुत इंपॉर्टेंट है। अगर आप चैनल में नए हैं और आप लोगों ने चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि इसी तरह की जो वैकेंसीज़ हैं आपको सामने बताई जाएगी। बहुत सारी ऐसी वैकेंसीज़ होती हैं जो निकल जाती हैं लेकिन आपको जनरली पता नहीं चलती हैं स्टैंडर्ड वेबसाइट से, क्योंकि वहाँ पर सिर्फ बड़ी-बड़ी वैकेंसीज़ की जानकारी दी जाती है। लेकिन हमारे चैनल में आपको छोटी बड़ी सारी प्रकार की वैकेंसीज़ और एमपी पुलिस कांस्टेबल की क्लासेस भी चल रही हैं, तो आप वो भी अटेंड करें। सुबह ग्यारह बजे रीजनिंग की क्लास होती है।